मर्ड एक शानदार बॉलीवुड फिल्म है जो 1985 में रिलीज़ हुई थी, जिसका निर्देशन और निर्माण मनमोहन देसाई ने किया था। इस फिल्म का मुख्य अभिनेता अमिताभ बच्चन है, जो मुख्य भूमिका में हैं। साथ ही अमृता सिंह, दारा सिंह, प्रेम चोपड़ा और निरूपा रॉय भी महत्वपूर्ण भूमिकाओं में हैं। कहानी राजू, अमिताभ बच्चन के चारों ओर घूमती है, एक बहुविधि और न्यायप्रिय आदमी की, जिसे विधवा जानकी, निरूपा रॉय ने पाल पोस किया है। वह मजबूत नैतिक मूल्यों और न्याय की भावना के साथ पला बड़ा था। राजू का जीवन उस समय मोड़ लेता है जब उसे शेर सिंह बंदूक वाला अमरीश पुरी नामक डाकू के एक गिरोह से भिड़ा अनुभव होता है। उनकी अत्याचारों को देखने के बाद राजू न्याय और भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ने का निर्णय लेता है। राजू ने मर्द का चरित्र अपनाया, जो शक्ति और न्याय का प्रतीक है। उसकी अनदेखी और होशियारी के साथ मर्द शेर सिंह और उसके अपराधी साम्राज्य के खिलाफ चुनौती देता है। रास्ते में उसे रूबी अमृता सिंह मिलती है, शेर सिंह की बेटी, जो पहले उसे नापसंद करती है, लेकिन बाद में उसके उज्जवल चरित्र से प्रेम में पड़ जाती है। फिल्म में रोमांचक क्रिया दृश्य, भावनात्मक नाटक और यादगार बातचीत हैं। 1980 की दशक की बॉलीवुड मसाला फिल्मों की तरह। उसके शूरवीर गुणों के माध्यम से राजू अर्थात मर्द, दरिद्र और पीड़ितों के लिए आशा की डियोट बन जाता है। उच्चारित वाक्यों, शक्तिशाली प्रदर्शन और अनु मलिक द्वारा रचित यादगार संगीत के माध्यम से फिल्म मार्ड भारतीय सिनेमा में एक प्यारा अपूर्ण श्रेणी में याद की जाती है, जो साहस और न्याय का अद्वितीय प्रतिरूपण करती है। मर्ड फिल्म में विलन की भूमिका अमरीश पुरी ने निभाई थी। अमरीश पुरी ने शेर सिंह बंदूकवाला का किरदार निभाया था, जो एक डाकू और अपराधी थे जिनका मुख्य विलन था। उनकी शानदार अभिनय कौशल की वजह से उनका किरदार फिल्म में बेहद प्रसिद्ध हुआ था। वे अपने रोल को वायलेंट और निर्दयी ढंग से पोर्ट्रेट करते हैं, जिससे वे एक यादगार विलन के रूप में मनोजन किए गए। मर्ड फिल्म में हीरोइन की भूमिका अमृता सिंह ने निभाई थी। अमृता सिंह ने फिल्म में रूबी का किरदार निभाया था, जो शेर सिंह बंदूकवाला की बेटी और मुख्य किरदार राजू, जिसे अमिताभ बच्चन ने निभाया था, की प्रेमिका बनती है। अमृता सिंह ने अपने भूमिका को बड़ी खूबसूरती से निभाया और उनका अभिनय फिल्म में चर्चा में रहा। उन्होंने अपने किरदार को जीवंतता और गहराई के साथ पोर्ट्रेट किया और उनके अभिनय की वजह से उन्हें बड़ा प्रशंसा।